गूड मॉर्निक स्टूपन्से जैसा कि कल हमने जिक्र किया कि भौतिक भूगोल की प्रकर्टि का जिक्र करते हुए हम बात कर रहे थे कि भौतिक भुगोल की सबसे महपूर्ण शाखा है जिसमें हम प्राकर्तिक बातावरण के चार प्रमुक मंडल परिमंडल शामिल करते हैं स्थल मंडल या जिसको लिथोस्फेर कहते हैं वायू मंडल या एट्मोस्फेर कहलो जल मंडल, हाइड्रोस्फेर और इन तीनों में जहां तक जीवन है वो मंडल जिसको आप जैव मंडल या बायोस्फेर के नाम से जानते हो तो भौतिक भुगोल में इन चारों मंडलों का अध्यान हम करते हैं और पस्पेक्टिव होता है अध्यान करने का हमारा स्थानिक और सामिक समय के संदर्ब में प्रस्थान के संदर्ब में जो है इन मंडलों के विभेंतत्मों का हम अध्यान करते हैं जो सब्जिक्ट मेंटर या जो सामगरी है विशे सामगरी है वो भी बड़ी विस्टित है और उसका अध्यान शेत्र जो है वो बहुत व्यापक है तो अब जिक्र करते हैं कि चारों मंडलों में क्या-क्या पढ़ते हैं और क्या है ये तो पहला है इस शंखला में वो है धल मंडल थल मंडल आप सभी बाकित हैं लिथोस्पेर केते हैं अंग्रेजी में हमारे प्रित्वी का ठोस ठाग जिसको अभू परपटी कहते हो ठोस ठाग है और मानव जीवन के लिए आधार पसुद करता है यह स्थल मंडल पर वे सभी प्राकर्टिक्स नसाधन पाया जाते हैं जिनके बिना जीवन का उद्भव और विकास संभू नहीं है झाल मंडल इसको समझने से पहले जो हमको कृत्त्वी की पत्पत्ति इसकी आयू इसका भूगर्भिक्स में मापत वह जानने की जरूरत है तो यह तो सारा का सारा जो है हम थल मंडल में ही पढ़ते हैं इसके इलावा प्रित्ति की आंतर इस रंचना, समस्थति, भूष अंचर भरातल पर जलोत थल का वित्रण क्या है इन सभी बातों का अध्यन्थ थल-मंडल के अंतरगत दिया जाता है और यह सब्जेक्ट मैटर्स जो है हमको प्राप्त होता है जियो लोगी से या जियो फिसिक्स से कि इसके इसके अलावा जो है हम स्थल मंडल में भूपरपटी का निर्मान करने वाले कार्पदार्थों कार्फों भुवाक्रतिक प्रक्रियाओं का धरातल पर पाई जाने वाले उद्धिने तरेक इसलाक्तियों का उनके विकास का हम अध्यन करते हैं इसके अलावा स्थल मंडल में उन सभी रोतों का भी हम अध्यन करते हैं जिसके हमको जल्की प्राप्ती होती है निर्मान और धरातल पर उसके वितरण का अध्यन भी स्थल मंडल में ही किया जाता है और इस सारी विशे सामगरी का अध्यन जो है हम बहुते भूल की एक महत्पून उप्षाखा है भू आकरती विज्ञान यह जिसको आप जियो मॉर्फोलोजी कहते हैं उसमें हम प्रूप्षे हैं दूसरा मंडल है दूसरा परिमंडल है वायू मंडल वायू मंडल हमारी गोला कार प्रत्वी के चारों और पाये जाने वाले वायू के हम आवरण को कहते हैं वायू मंडल के कारण ही प्रत्वी पर मौसम और जलवायू की घटनाओं का स्रजन होता है और इन सब का मानव जीवन पर सबसे अधिक प्रभाव रहता है तो वायू मंडल जो है वह भी भातिक वुगोल की विशे सामगरी का एक महत्मून आंग है क्या पढ़ते हैं हम वायू मंडल में? वायू मंडल के अंतरगत हम वायू मंडल का संगटन, इसकी सरंचना, सूरियातप, तापमान, वायूदाब और पवने, वायू राशिया, वायू मंडल ये विक्षोब, इसके इलावा वायू मंडल ये आदरता, मोसम, जलवायू, इन सभी तत्वों का अध्यन जो है हम सेमेस्टर में आप करने जा रहे हैं, तीसरा मंडल है, वो है स्थल मंडल, सोरी, तीसरा मंडल है, वो है जल मंडल, स्थल मंडल तो हम कर चुके हैं, तो जल मंडल जैसा नाम बता रहा है, समस्त जल ये भाग जो है प्रित्वी का वो शामिल है जल मंडल में, और हमारे जो प तो जल मंडल के अंतरगत हम मासाग्रे बेसिन की रूप रेखा, मासाग्रे जल का ताप्मान, उसकी लवनता, मासाग्रे जल की गतियां, मासाग्रे निक्षेप, मासाग्रे संसाधन, इन सभी विशों का जो है अध्यन हम जल मंडल के अंतरगत करते हैं, और इस शंखला में आ जीवन का मंडल है ये, सभी जीवित प्राणी रूपों वनस्पति जीवों का परिमंडल है जयव मंडल या बाइो स्फेर, तो जयव मंडल जो है शैतेज रूप से तो सारे भूतल पर और लमबत रूप से अगर हम बात करें, तो महासागर की गहराई से लेकर और वायू मंडल की उचाई तक फैला हुआ है वहां तक जहां तक जीवन संभभ है वहां तक जयव मंडल का फैलाव है वास्तों में यह भूपरष्ट पर तीनों भौतिक मंडलों के संपर्क मिस्तित रहता है यह प्रत्वी के तीन अजयव अर्थात भौतिक परिमंडलों के बीच होने वाली क्रिया और प्रतिक्रिया का परिणाम है जयव मंडल हमारे लिए बहुत ही महत्पूर्ण है क्योंकि प्रत्वी पर निवास करने वाला समस्त जीवन चाहे वो मानव है पशुपक्षी है प्राकर्तिक वनस्पति है शुक्ष्म जिवानों से लेकर विशाल का हेल मशली या बड़े व्रिक्ष के आकार तक हो सकते हैं तो इन जीवों को सामाने ते हम दो वर्गों में बाढ़ते हैं एक को वनस्पति जगत कहा जाता है दूसरे को प्राणी जगत कहा जाता है और प्रतेक वर्ग में कई जातियां हैं मनुष्य जो है वो भी जयव मंडल की एक जाती ही है जिसको हम होमोस्पेशियन कहते हैं तो जयव मंडल जो है वो भोतिक भूगोल के अध्यान का केंद्रबिंदु है क्योंकि प्रत्वी का समस्त जीवन इसी में पाया जाता है। इस जैव मंडल के कारण ही हमारी प्रत्वी जो है उसको एक युनीक प्लेनेट कहा जाता है एक अध्वित्य ग्रह की संग्या दी जाती है तो भौतिक भुगोल के विशेशेत्र में हम जैव मंडल के अंतरगत एको सिस्टम और एकोलोजी का अध्यान करते हैं पारसितकी और पास्तिकी तंत्र का अध्यन जो है वो किया जाता है तो इस तरह से इन चारों मंडलों का अध्यन ही इन चारों मंडलों का सब्जिक्ट मेंटर विशेश वस्तु ही जो है हमारे भौतिक भुगोल को विशेशामगरी प्रदान करता है